मध्य प्रदेश में सोयाबीन को लेकर फिर से सियासत छिड़ गई है। पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह ने सोयाबीन को लेकर सरकार पर बड़े सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने कहा है कि किसान आधे से अधिक फसल बेच चुका है, पर एमपी में सोयाबीन की सरकारी खरीदी शुरू नहीं हुई है। पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर ट्वीट करते हुए लिखा है कि एमपी के मालवा अंचल में सोयाबीन की फसल अधिक होती है। डबल इंजन सरकार ने MSP चार आठ नौ दो प्रति क्विंटल के भाव पर खरीद का वादा किया है। किसान आधे से अधिक फसल बेच चुका है, पर एमपी में शासकीय खरीद शुरू नहीं हो। अब यही फसल व्यापारी खरीद कर MSP के भाव पर सरकार को बेच देगा। यही तरीका है बीजेपी का शासकीय व्यवस्था से मिलकर किसान को लूटने। दरअसल बीते दिनों पीसीसी चीफ जीतू पटवारी ने सरकार पर निशाना साधते हुए कहा था कि 6000 प्रति क्विंटल सोयाबीन के दाम पर ही समझौता हो सकता है। उन्होंने शिवराज सिंह चौहान पर आड़े हाथों लेते हुए कहा था कि शिवराज सिंह कई बार किसानों की आय दोगुनी आय करने का वादा कर चुके हैं। आगे उन्होंने कहा कि सोयाबीन का 6000 समर्थन मूल्य होने तक आंदोलन जारी रहेगा। दरअसल मध्य प्रदेश में सोयाबीन की फसल पर मंडियों में पहुंचने लगी है, जहां किसान बड़ी मात्रा में सोयाबीन लेकर मंडी पहुंच रहे हैं। वर्तमान में सोयाबीन का भाव सरकार की ओर से चार हजार आठ सौ बानवे रुपये तय किया गया है। वहीं मंडियों में सोयाबीन इसी भाव में बिकता हुआ नजर आ रहा है। सोयाबीन व्यापारियों की माने तो आने वाले दिनों में डॉक की demand बढ़ने पर सोयाबीन के दामों में इजाफा हो सकता है। वहीं तेल के दामों से सोयाबीन के दामों पर को मध्य प्रदेश के सोयाबीन व्यापारियों की माने तो सरकार ने सोयाबीन का मूल्य चार हजार आठ सौ बानवे तय किया हुआ। वर्तमान में सोयाबीन इस क्राइटेरिया में बिक रही है। जब अच्छी क्वालिटी की सोयाबीन आती है तो 5200 से लेकर 5300 तक बिक जाती है। सोयाबीन हमेशा क्वालिटी के हिसाब से बिकता है। सोयाबीन में नमी देखी जाती, मिट्टी देखी जाती है और डैमेज कंट्रोल देखा जाता। यह तीनों चीज़ों को देखते हुए सोयाबीन के दाम लगाए जाते हैं। आज की पोजीशन में जो इफेक्टिव माल है वह गवर्नमेंट के समर्थन मूल्य से ऊंचा बिक रहा है, उससे कम नहीं बिक रहा। सोयाबीन व्यापारियों की माने तो आने वाले वक्त में यदि डॉक की demand आती है तो सोयाबीन के भाव बढ़ेंगे। विदेश में हमारे यहाँ से जो सोयाबीन यानी डॉक export होता है, अगर उसमें कोई विदेशी मांगा आती है तो सोयाबीन के भाव 5500 से 6000 तक छू जाएंगे। सोयाबीन व्यापारियों ने बताया कि तेल के दाम बढ़े हुए हैं, लेकिन तेल को सोयाबीन के demand से नहीं देखा जा सकता, सोयाबीन को डॉक से देखा जाता। सोयाबीन व्यापारियों का कहना है कि मौसम का असर देखने मिला है। आखिरी में जो पानी गिरा था उससे सोयाबीन की फसल खराब हुई, डैमेजपन पर आ गई है, जो पीलापन आना था वह नहीं आया। इसी के साथ उसमें मिट्टी की मात्रा भी बढ़ गई। मौसम की स्थिति को देखते हुए सोयाबीन एक से दो महीने में उछाल पर आ सकती है। Bureau report, Market Times TV.